नमस्कार दोस्तों, I hope आप काफ़ी अच्छे होंगे और आपकी तैयारी भी काफ़ी बेहतर चल रही होगी। अगर आप भी यूपी बीएड का एंट्रेंस एग्जाम दे रहे होंगे 2023 का, तो यह वीडियो आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण हो सकता है। तो चलिए दोस्तों, आज के सबसे पहले क्वेश्चन की शुरुआत करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है दोस्तों, कौटिल्य का अर्थशास्त्र, कौटिल्य का अर्थशास्त्र है एक। ऑप्शन ए देखिएगा, चंद्रगुप्त मौर्य के संबंध में नाटक, ऑप्शन बी आत्मकथा, ऑप्शन सी चंद्रगुप्त मौर्य का इतिहास और ऑप्शन डी शासन के सिद्धांतों की पुस्तक। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, यानी शासन के सिद्धांतों की पुस्तक कौटिल्य का अर्थशास्त्र है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर टू की तरफ। क्वेश्चन नंबर टू काफ़ी महत्वपूर्ण है आपके लिए। मुगल काल में, मुगल काल में दरबारी भाषा थी। ऑप्शन ए देखिएगा अरबी, ऑप्शन बी तुर्की, ऑप्शन सी फारसी और ऑप्शन डी है दोस्तों उर्दू। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, यानी मुगल काल में दरबारी भाषा क्या थी तो फारसी थी और मुगल काल में मातृभाषा क्या थी तो तुर्की थी। आगे बढ़ते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ। क्वेश्चन नंबर थ्री आपका है, पानीपत के तीसरे युद्ध में मराठों को पराजित किया था। क्वेश्चन नंबर तीन है दोस्तों, पानीपत के तीसरे युद्ध में मराठों को पराजित किया था। ऑप्शन ए देखिएगा मुगलों ने, ऑप्शन बी अफगानों ने, ऑप्शन सी अंग्रेजों ने और ऑप्शन डी है दोस्तों रोहिल्लों ने। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी अफगानों ने पानीपत के तीसरे युद्ध में मराठों को पराजित किया था। और पानीपत का तीसरा युद्ध हुआ था दोस्तों, पानीपत का तीसरा युद्ध हुआ था, ऊपर देखिएगा, पानीपत का तीसरा युद्ध हुआ था चौदह जनवरी, चौदह जनवरी सत्रह सौ इकसठ में। पानीपत का तीसरा युद्ध चौदह जनवरी सत्रह सौ इकसठ में हुआ था। और अफगानों की तरफ से अफगान सेना का नेतृत्व अहमद शाह अब्दाली कर रहा था और मराठा सेना का नेतृत्व दोस्तों सदाशिवराव भाऊ कर रहा था। ये भी आपसे क्वेश्चन में पूछा जा सकता है, तो इस तरह के क्वेश्चन पे आप अलर्ट रहिएगा। आगे बढ़ते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर चार की तरफ। क्वेश्चन नंबर चार है आपका, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किस गवर्नर जनरल के काल में हुई थी? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किस गवर्नर जनरल के समय में हुई थी? ऑप्शन ए देखिएगा Lord Ripon, option B Lord William Bentinck, option C Lord Dufferin और ऑप्शन डी है दोस्तों लॉर्ड कर्जन। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, यानी लॉर्ड डफरिन के समय में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई थी। और लॉर्ड डफरिन का कार्यकाल क्या है दोस्तों? लॉर्ड डफरिन का कार्यकाल क्या है? तो अठारह सौ, अठारह सौ चौरासी से लेकर के अठारह सौ अट्ठासी तक।
अठारह सौ चौरासी से लेकर के अठारह सौ अट्ठासी तक किसका कार्यकाल है? तो लॉर्ड डफरिन का काल, काल कार्यकाल है। और अब ज्ञात होगा कि अठारह सौ पचासी में ही भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हो गई थी और इसके संस्थापक कौन थे? तो एलन एक्टो एलन ऑक्टेवियन ह्यूम। आगे बढ़ते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ। क्वेश्चन नंबर फाइव है आपका, अखिल भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? ये काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और अक्सर विद्यार्थियों से गलती हो जाता है इस क्वेश्चन। अखिल भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? ऑप्शन ए देखिएगा Nalini Sen Gupta, option B Sarojini Naidu, option C Annie Besant और ऑप्शन डी है दोस्तों कादम्बिनी बोस। तो इसका राइट राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों option number option number C, यानी अखिल भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष दोस्तों एनी बेसेंट हैं। और एनी बेसेंट ने उन्नीस सौ सत्रह में उन्नीस सौ सत्रह में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में अध्यक्षता की थी। और इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C Annie Besant. और यहीं पे क्वेश्चन में आपसे पूछा जाता भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष। यहाँ पे क्वेश्चन में जरा देखिएगा, यही छोटे छोटे मिस्टेक होता है, इसी के लिए हम वीडियो बना रहे हैं ताकि आपका सरकारी कॉलेज एकदम निश्चित रूप से मिले आपको। तो बिल्कुल आप परेशान नहीं होइएगा, आप बस पेशेंस बनाए रखिएगा और वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा, जिसमें आपका पूरा डाउट क्लियर हो जाएगा। तो देखिएगा दोस्तों, इस प्रश्न में टेक्निकल टेक्निकल चीज़ क्या है, इस प्रश्न में पूछा जा रहा है आपसे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका एनी बेसेंट। और यहीं पे पूछा जाता है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष, यानी प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष, यानी इसके मतलब क्या, एनी बेसेंट भारतीय नहीं है, यानी एनी बेसेंट क्या है, विदेशी है, यानी आयरिश महिला है। और सरोजिनी नायडू क्या है, तो सरोजिनी नायडू भारतीय हैं। इस क्वेश्चन पे ध्यान रखिएगा, इसीलिए इस क्वेश्चन पे इतना समय ले रहे हैं हम। अगला क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर सिक्स काफ़ी महत्वपूर्ण है। सती प्रथा का उन्मूलन किया, सती प्रथा का उन्मूलन किया गया था किस गवर्नर जनरल के काल में? ऑप्शन ए देखिएगा Warren Hasting, option B Lord William Bentinck, option C Wellesley और ऑप्शन डी है दोस्तों रिपन। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी लॉर्ड विलियम बेंटिक के समय सती प्रथा का उन्मूलन कब उन्मूलन किया गया था, कब? तो चार दिसंबर चार दिसंबर अठारह सौ उनतीस को। किसके प्रयास से? तो राजा राम मोहन राय के प्रयास से चार दिसंबर अठारह सौ उनतीस को लॉर्ड विलियम बेंटिक के द्वारा सती प्रथा का उन्मूलन किया गया था।
क्वेश्चन नंबर सेवन है आपका, किसने दिल्ली को सल्तनत की राजधानी के रूप में स्थापित किया? ऑप्शन ए देखिएगा Muhammad Ghori, option B Qutubuddin Aibak, option C Iltutmish और ऑप्शन डी है दोस्तों आराम शाह। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, यानी इल्तुतमिश ने इल्तुतमिश ने दिल्ली को सल्तनत की राजधानी के रूप में क्या किया था, स्थापित किया था। इसके पहले कुतुबुद्दीन ऐबक ने क्या करता था, तो कुतुबुद्दीन ऐबक अपनी राजधानी कहाँ से चलाता था, तो लाहौर से चलाता था। और इल्तुतमिश इल्तुतमिश वह प्रथम शासक है, दिल्ली सल्तनत का वह प्रथम शासक है जिसने अपनी राजधानी लाहौर से दिल्ली लेकर आई। और इल्तुतमिश के द्वारा ही दोस्तों इल्तुतमिश के द्वारा ही दोस्तों चांदी का टंका और तांबे का जीतल चलवाया गया था। ये काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, आपसे पूछा जाएगा। क्वेश्चन नंबर एट देखिएगा, पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ था। ऑप्शन ए देखिए बाबर एवं इब्राहिम लोदी के मध्य, ऑप्शन बी बाबर एवं राणा सांगा के मध्य, ऑप्शन सी शेरशाह सूरी एवं अकबर के मध्य और ऑप्शन डी है हुमायूं और इब्राहिम लोदी के मध्य। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, यानी बाबर और इब्राहिम लोदी के मध्य पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ था। कब? तो पंद्रह सौ छब्बीस में, पंद्रह सौ छब्बीस में हुआ था, जिसमें इब्राहिम लोदी क्या हुआ, पराजित हो गया था। आगे बढ़ते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ। मैं आशा करता हूं कि आपको हर क्वेश्चन, प्रत्येक क्वेश्चन आपको समझ में आ रहा होगा। क्वेश्चन नंबर नाइन है, चीनी यात्री वेनसांग ने किस शासक के समय भारत की यात्रा की थी? ऑप्शन ए देखिएगा चंद्रगुप्त द्वितीय Vikramaditya, option B Harsha, option C Dhandev और ऑप्शन डी है दोस्तों स्कंदगुप्त। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, यानी हर्ष के समय, हर्षवर्धन के समय चीनी यात्री वेनसांग ने भारत की यात्रा की थी। और यहीं पे क्वेश्चन में आपसे क्या पूछा जाएगा, एक और क्वेश्चन इसी से संबंधित पूछा जाएगा कि वेनसांग के पुस्तक का क्या नाम है, वेनसांग का पुस्तक का क्या नाम है? तो याद रखिएगा सी यू की, सी यू की इसके पुस्तक का नाम है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर दस की तरफ। क्वेश्चन नंबर दस, जब अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई थी उस समय गवर्नर जनरल कौन था? जब अठारह सौ सत्तावन की क्रांति प्रारंभ हुई उस समय गवर्नर जनरल कौन था? ऑप्शन ए देखिएगा डलहौजी ने, option B Canning, option C Lawrence और ऑप्शन डी कर्जन। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, यानी लॉर्ड कैनिंग अठारह सौ सत्तावन के समय गवर्नर जनरल था। तो कैसा लगा आज का दस महत्वपूर्ण प्रश्न, कमेंट करके आप हमें ज़रूर बताइएगा। और ये आप ये कमेंट करना मत भूलिएगा कि आप दस क्वेश्चन में से कितना क्वेश्चन सही कर लेना है, उस हिसाब से मैं और आपका मदद कर सकूँगा। तो इस वीडियो को दोस्तों अपने ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और आप अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि जब तक आपका एग्जाम नहीं हो जाता है इसी तरह के मज़ेदार क्वेश्चन हम आपके बीच लाते रहेंगे। और मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।